हेलो दोस्तों, मैं Jatin अपने YouTube channel Achiever's Zone पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की जो हमारी वीडियो है वो है DSSSB के रिगार्डिंग। भाई DSSSB मतलब Delhi subordinate service selection board. अब दोस्तों DSSSB के रिगार्डिंग हमारा बोर्ड है जो दिल्ली में भर्तियां करता है। तो यहाँ पे है दोस्तों हमारी वैकेंसीज कब आएंगी, टीजीटी की वैकेंसी कब आएंगी, कितनी वैकेंसी आएंगी, और हाँ एक चीज़ और कि भाई HIGH COURT ने क्या निर्णय लिया है, HIGH COURT ने DSSSB के ऊपर क्या चीज़ बताई है। चलिए हम अपनी ये जो सारी खबर है अपनी वीडियो में देखेंगे। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे है दोस्तों कि भाई दिल्ली सेवा चयन बोर्ड पर लगाया जुर्माना। किस चीज़ का जुर्माना लगा है हम उसको देखेंगे। यहाँ पे बताया गया कि HIGH COURT ने दिल्ली सरकार के आग्रह के बाद भी बारह हज़ार एक सौ पैंसठ शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया शुरू न करने पर दिल्ली अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड के रवैये पर नाराजगी जताई है। तो मतलब किस चीज़ के ऊपर जताई है दोस्तों, बारह हज़ार एक सौ पैंसठ जो हमारे शिक्षक हैं उनकी भर्ती प्रक्रिया शुरू नहीं की गई है। मतलब क्या शुरू नहीं की गई का मतलब है दोस्तों एडवर्टाइजमेंट नहीं निकाली है, कब ये वैकेंसी आएंगी ये तो बता दी भाई इतनी आएंगी, लेकिन कब आएंगे ये नहीं बताया गया है। तो भाई नाराजगी किसने जताई है, दिल्ली उच्च न्यायालय ने, दिल्ली HIGH COURT ने नाराजगी जताई है। तो आगे देखते हैं दोस्तों, अदालत ने इस मामले में जवाब पेश न करने पर DSSSB पर पाँच हजार रुपये का जुर्माना किया है। किसके ऊपर जुर्माना किया दोस्तों, वैकेंसीज हैं जो हमारी बारह हजार एक सौ पैंसठ शिक्षकों की। अब हाँ एक चीज़ और देख लेते हैं दोस्तों, जो बारह हज़ार एक सौ पैंसठ वैकेंसी हैं वो कौन से शिक्षक है, मतलब लेवल वन है, लेवल टू है या लेवल थर्ड है, कौन सी है? तो आपको बता दें ये है टीजीटी लेवल टू की वैकेंसीज हैं। इतनी वैकेंसी आनी है, आपके एडवर्टाइजमेंट कब निकलेगा उसी चीज़ के ऊपर ना निकालने के ऊपर HIGH COURT ने DSSSB के ऊपर पाँच हज़ार रुपये का जुर्माना लगाया है। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ देखेंगे न्यायमूर्ति नजमी वजीरी ने कहा अदालत के आदेश के बावजूद शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया में कोई भी ठोस कदम नहीं उठाए गए हैं। अदालत ने उसे जुर्माने की राशि याचिकाकर्ता संगठन की ओर से पेश अधिवक्ता अशोक अग्रवाल को देने का निर्देश दिया है। अशोक अग्रवाल जिन्होंने बच्चों के वकील हैं, जिन्होंने ये कोर्ट में दाखिल किया था कि ये वैकेंसी क्यों नहीं निकली, इसलिए अदालत ने पाँच हज़ार रुपये अशोक अग्रवाल को देने के लिए निर्देश दिए हैं। नेक्स्ट, इससे पहले DSSSB ने न्यायालय को बताया कि उसने इस मामले में जवाब तैयार कर लिया और जल्द ही इसे दाखिल कर दिया जाएगा। मतलब यहाँ से इस बात से ये स्पष्ट होता है दोस्तों कि आपकी टीजीटी की वैकेंसी कितनी, बारह हजार एक सौ पैंसठ वैकेंसी, बहुत जल्द उनका एडवर्टाइजमेंट आने वाला है। अदालत ने उनके इस तर्क को खारिज कर दिया। क्यों खारिज कर दिया? क्योंकि उन्होंने बताया जो आप भाई तैयार कर लिया रेडी, लेकिन आएगा कब, उस चीज़ को खारिज कर दिया गया है।
नेक्स्ट देखेंगे, उच्च न्यायालय ने पिछले सप्ताह DSSSB के अध्यक्ष से पूछा था कि सरकार के आग्रह के बाद भी अब तक भर्ती प्रक्रिया क्यों नहीं शुरू की गई है। बिल्कुल, क्योंकि देखिए बारह हज़ार एक सौ पैंसठ वैकेंसी हैं, बारह हज़ार दो सौ के तकरीबन है, क्यों नहीं भर्ती का विज्ञापन जारी कर रहा है, क्यों इसमें डिले हो रही है? तो इस चीज़ के ऊपर ही बताया गया, उसके ऊपर ही उनको DSSSB के ऊपर जुर्माना लगाया गया है। तो यहाँ पे बताया कि आग्रह पत्र भेजे जाने के बाद भी बारह हज़ार एक सौ पैंसठ शिक्षकों की भर्ती के लिए DSSSB विज्ञापन जारी क्यों नहीं कर रहा है। साथ ही यह बताने भर्ती के लिए विज्ञापन कब तक जारी किया जाएगा। तो शिक्षकों के विज्ञापन मांग की गई है कि दोस्तों जल्दी से जल्दी इस चीज़ की एडवर्टाइजमेंट को निकाला जाए। तो दोस्तों यहाँ पे एक ये DSSSB यदि यहाँ पे देखा जाए कि भाई शिक्षकों के बारह हज़ार एक सौ पैंसठ रिक्त पदों को भरने के लिए कदम न उठाने पर कार्यवाही की गई है। तो दोस्तों बारह हज़ार एक सौ पैंसठ वैकेंसी का एडवर्टाइजमेंट बहुत जल्दी जारी होगा, जैसे जारी होगा आपको सूचित कर दिया जाएगा। तो दोस्तों इस चीज़ के रिगार्डिंग आप अपनी तैयारी को ज़रूर पूरा रखें, क्योंकि एडवर्टाइजमेंट आते ही आपके जो एग्ज़ाम है वो जल्दी से जल्दी, जैसे कि मैंने आपको बताया था, आपके एग्ज़ाम जुलाई या आपके अगस्त में होने संभावित हैं। जो टीजीटी की जो वैकेंसीज आएंगी आपकी, वो जल्दी से जल्दी ही पूरी की जाएंगी। ठीक है दोस्तों, चलिए हम इस चीज़ के लिए तो भाई आपके दोस्तों अखबार की कटिंग के माध्यम से अब यहाँ पे ट्वीट, जैसे कि देखेंगे अशोक अग्रवाल जी हैं जो उन्होंने ट्वीट किया है, तो क्या किया है देखेंगे। जैसे यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है दोस्तों, ट्वीट हुआ है, अशोक अग्रवाल जी ने किया है। पूरी खबर को देखते हैं, वही चीज़ आपकी ये जो अखबार की कटिंग के माध्यम से आपको बताई गई है। तो यहाँ देखेंगे justice Najmi Waziri DSC today pulled up DSSSB and imposed cost of rupees five thousand for not filing reply. जैसे कि अभी बताया कि आपको रिप्लाई ना देने के ऊपर DSSSB ने रिप्लाई नहीं दी, इसलिए उसके ऊपर पाँच हज़ार रुपये का जुर्माना लगाया गया है। ठीक है दोस्तों, DSSSB council से that its reply on ad of twelve one sixty five T G T post is ready and filling shortly. तो यहाँ पे बिल्कुल क्लियर हो गया, जैसे मैंने भी बताया था कि वैकेंसी जो बारह हज़ार एक सौ पैंसठ है दोस्तों, वो टीजीटी की हैं, वो रेडी हैं। DSSSB ने जवाब में बताया गया है कि भाई वो उनकी जो एडवर्टाइजमेंट है वो रेडी है और जल्दी से जल्दी फिलिंग होंगी, मतलब भरनी स्टार्ट होंगी। Court permitted petitioner counsel, petitioner counsel है मतलब जिन्होंने ये किस केस को फाइल किया था, Ashok Agarwal, to move court if ad is not issued shortly by DSSSB। तो कोर्ट ने अशोक अग्रवाल जो हमारे पेटिशनर है, जिन्होंने बच्चों के ऊपर केस डाला था DSSSB के ऊपर, बच्चों के हित में केस डाला था कि वैकेंसी क्यों नहीं निकली है, तो डी ट्रिपल कोर्ट ने बोला है कि यदि एडवर्टाइजमेंट नहीं निकलती है वो तो दोबारा से आप कोर्ट में मूव कर सकते हैं। अशोक अग्रवाल जी को बोला है यदि DSSSB इस चीज़ में कोई भी कि फाइनल डिसीजन नहीं लेता है तो आप दोबारा से मूव कर सकते हैं कोर्ट में, मतलब दोबारा से केस आप फाइल कर सकते हैं। तो दोस्तों बारह हज़ार एक सौ पैंसठ वैकेंसी टीजीटी की पोस्ट जो है DSSSB में जल्दी से जल्दी जारी होंगी, ये आपका फैसला है, HIGH COURT ने बोला है, जुर्माना भी लगाया। तो दोस्तों ये आपकी नई इन्फॉर्मेशन थी जो आपको शेयर की गई है। इस तरह की इन्फॉर्मेशन के लिए दोस्तों हमारे चैनल के साथ, जिसका नाम है Achiever's Zone, उसके साथ जुड़े रहें। जिस भी दोस्त ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन को प्रेस जरूर करें ताकि आपको सभी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thank you.